मेरे सभी किसान भाइयों को नमस्कार, मेरा नाम है नितेश जैन और आप सबका स्वागत करता हूं मैं Anaaj के इस ऑफिशियल YouTube चैनल पे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे Vigour biotech pvt ltd के रिसर्च wheat seed के बारे में, जिसका कि नाम है Vigour ट्रिपल वन। जी हां दोस्तों, Vigour 111 बीज, गेहूं का बीज, रिसर्च वैरायटी वाला बीज। इस वीडियो के माध्यम से इस बीज की तमाम विशेषताएं बताएंगे, इसकी डोज के बारे में बताएंगे, इसकी पैकिंग साइज के बारे में बताएंगे और ये बताएंगे कि कौन से मौसम में आपको इसकी बुआई करनी है, कौन सा खाद डालना है, बीज डालना है, दवाई डालनी है, कितने पानी पिलाने हैं और इसकी क्या विशेषताएं हैं, क्यों ये दूसरे गेहूं से अलग है, क्या इसमें खासियत है, इसके बारे में तमाम एक एक बिंदुवार चर्चा करेंगे दोस्तों वीडियो के मध्य में महत्वपूर्ण बातों के हिस्से में, और वीडियो के अंत में गेहूं बोते समय आपको किन-किन बातों की विशेष सावधानियां अपनानी है, इन सब के बारे में भी जानकारी देंगे। तो दोस्तों बने रहिए हमारे साथ में, ऐसे ही हमें प्यार देते रहिए। अगर वीडियो को लाइक नहीं किया है तो सबसे पहले वीडियो को लाइक कर लीजिए। आइए दोस्तों शुरुआत करते हैं वीडियो की कि अगर हम बात करें इसकी डोज की तो 40 किलो प्रति एकड़ के हिसाब से आपको ये डोज लेनी है। आप पूछेंगे इतनी कम डोज क्यों? दोस्तों ये सामान्य गेहूं नहीं है, ये रिसर्च wheat seed है, रिसर्च किया हुआ गेहूं का बीज है। इसी वजह से जैसे आपको याद होगा Vigour biotech की करिश्मा सीड आई थी सोयाबीन की, उसकी भी डोज बहुत कम थी। ऐसे ही ये रिसर्च गेहूं का बीज है, इसकी भी डोज सामान्य गेहूं की तुलना में बहुत कम है। और इसकी पैकिंग की अगर बात करें दोस्तों तो 20 किलो का ये पैक आता है। बहुत ही शानदार, आकर्षक, चमकदार, मजबूत बैग है और आपको बताई गई डोज के हिसाब से डालना है। डोज को बढ़ाना बिल्कुल नहीं है और घटाना तो बिल्कुल भी नहीं है। मात्र 2 बैग लेने हैं एक एकड़ में आपको। अब जानकारियां दे देते हैं दोस्तों, महत्वपूर्ण बातें, महत्वपूर्ण जानकारियां। ये जानकारियां आपको ध्यान से सुननी भी है और देखनी भी है। जल्दी पकने के कारण सामान्य एवं देरी से बुआई के लिए उपयुक्त है। नॉर्मल गेहूं से जल्दी आ जाता है, कितने दिन में आता है जो आपको आगे बताएंगे, और इसीलिए देरी से बुआई करने के लिए भी उपयुक्त है। अगर आप लेट भी हो जाते हैं बुआई करने में तो भी कोई घबराने वाली बात नहीं है। अगर कम बारिश हो या कम सर्दी हो या ढालू जमीन हो या फिर भूरी मिट्टी होने पर भी अच्छी पैदावार देता है, लेकिन पानी की एक डोज आपको बढ़ानी पड़ेगी। अगर आप 2 पानी पिलाते हैं तो 3 पानी पिलाने पड़ेंगे। रिसर्च बीज का उपयोग करने से बेहतर उपज के साथ ही बाजार भाव भी फसल का बहुत अधिक मिलता है।
रिसर्च बीज की यही खासियत होती है दोस्तों, डोज कम डलती है, सस्ता पड़ता है और पैदावार बहुत अच्छी देता है। तो इसीलिए कम लागत में अधिक मुनाफा अगर लेना हो तो हमेशा Vigour biotech के रिसर्च बीज का ही इस्तेमाल करें। करिश्मा सोयाबीन के आज भी बहुत कमेंट, बहुत मैसेज, बहुत लोगों के फोन आ रहे हैं। बहुत ही जबरदस्त सोयाबीन की पैदावार निकल के दी है करिश्मा ने और उसी श्रृंखला में अब गेहूं का बीज भी आ गया है दोस्तों। बहुत ही जबरदस्त और आश्चर्यजनक परिणाम भी इसके देखने को मिलेंगे आपको। पौधे की लंबाई पिचासी से 90 सेंटीमीटर होती है, जो कि बहुत ही उपयुक्त लंबाई है, ज्यादा लंबा नहीं बनता है ये, और इसी वजह से आपको स्प्रे करने में, खाद फेंकने में या और पानी पिलाने में किसी प्रकार की कोई परेशानी, दिक्कत नहीं होती है। ये 110 से 115 दिन के अंदर ही अच्छे से पक जाती है, जो कि सामान्य गेहूं के बीज से 10 से 20 दिन पहले आ जाता है। इस बीज के दाने सख्त और सुनहरी चमक युक्त होते हैं और दानों में चमक, दानों में दूध, दानों का आकार, दानों में भूरापन बहुत ही अच्छा होता है, बहुत पके हुए दाने होते हैं। ये पत्ते और तने में जंग रोग के प्रति प्रतिरोधी है, जंग रोग नहीं लगता है, रस्ट नहीं लगती है, जो सफेदपन आ जाता है वो इस फसल में, वो इस बीज में बिल्कुल भी नहीं आता है पत्तों पर या फिर तने पर। इससे बनी रोटियों की गुणवत्ता अच्छी होती है, रोटियां बिल्कुल फूलती है और रोटी बहुत स्वाद लगती है, जलती नहीं है, गिचगिची नहीं पड़ती है, ठंडी होने के बाद भी अच्छी लगती है। और दोस्तों, गेहूं बुआई का उपयुक्त समय अक्टूबर से नवंबर तक का होता है, जब सर्दी बहुत अच्छे ढंग से पड़ने लग जाती है, खेत में नमी बहुत अच्छी होती है और ओस भी खेतों में गिरने लग जाती है। सुबह सुबह ओस भी हमें अच्छी देखने को मिलती है। बालियां मध्यम लंबी तथा रंग पकने पर धुंधला सफेद, दाने अर्ध कठोर एवं अंबर रंग के होते हैं। बालियों से दाने नहीं खिड़ते हैं। ये किस्म सभी प्रकार के रोग की प्रतिरोधक है। सिंचाई क्षेत्रों में ये किस्म समय पर बुआई हेतु उपयुक्त है। पौधे की लंबाई मध्यम, मजबूत तना, दाना चमकदार, आभायुक्त, सुडोल एवं मध्य आकार वाले होते हैं। उर्वरक, kharpatwar नाशक, kitnashak और fafundinashak और अन्य उत्पादों का इस्तेमाल सामान्य गेहूं की तरह ही आपको करना है। जिस तरीके से आप दूसरा खाद, बीज या दूसरी दवाई, kitnashak, fafundinashak इस्तेमाल करते हैं, उसी प्रकार से आपको इसका भी इस्तेमाल करना है। और दोस्तों, ये थी इसकी पूरी महत्वपूर्ण जानकारी। आप बात कर लेते हैं सावधानियों की। सावधानी रखना भी बेहद जरूरी है। सावधानी हटी दुर्घटना घटी। जी हां दोस्तों, पर्याप्त नमी में ही बीज की बुआई करनी है। तापमान 25 से 30 डिग्री होने पर ही बुआई करनी है। 50 किलो प्रति एकड़ की दर से डीएपी ओढ़ना है बुआई करते समय। और पहला पानी जब भी आप पिलाएं तो 75 किलो प्रति एकड़ की दर से यूरिया का छिड़काव करना है। छिड़काव भी कर सकते हैं, फेंक भी सकते हैं। पहला पानी जब भी आप पिलाएं और यूरिया दो बार भी डाल सकते हैं। नाइट्रोजन 46% की हम बात कर रहे हैं। अधिक सर्दी होने पर उचित मात्रा में सल्फर का प्रयोग करना है ज्यादा पैदावार लेने के लिए, या अगर पाला वगैरह पड़ता है उसके लिए। बीज बुआई के समय हाथ में दस्ताने, मुंह पे मास्क जरूर लगाना है। बीज बुआई करते समय कुछ खाना पीना नहीं है, लेकिन भूखे पेट कभी भी बीज की बुआई नहीं करनी है। घर से अच्छा आहार लेकर, भोजन लेकर ही आपको बीज बुआई करने आना है। ये पैकेट का पूरा उपयोग करने के बाद में जो ये खाली कट्टा बचता है, खाली बैग बचता है, इसको बढ़िया से धो जकोल के आप अन्य उपयोग में ले सकते हैं और आप चाहें तो इसको नष्ट करके आबादी से दूर जमीन में भी गाड़ सकते हैं। लेकिन पैकिंग बहुत मजबूत, दमदार और आकर्षक है, तो आप उपयोग में ले सकते हैं। बीज उपचार का प्रयोग जरूर करना है दोस्तों। बीज उपचार का प्रयोग तो आपको हर केस में करना ही है और जरूर करना है। ये थी तमाम सावधानियां जो कि आपको अक्षरशः अपनानी है जब भी आप रिसर्च विगर कंपनी का गेहूं इस्तेमाल में करें। विगर 111 इस गेहूं का नाम है और ये पूरी जानकारी थी Vigour 111 research wheat seed के बारे में, जो कि था विगर biotech कंपनी का। आने वाले वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे दोस्तों Vigour biotech pvt ltd का ही महाकाल रिसर्च ग्राम सीड। जी हां दोस्तों, चने का बीज और बहुत ही जानदार, शानदार, जोरदार बीज है ये। इसके बारे में आपको आने वाले वीडियो में जानकारी देंगे विस्तृत रूप से, विस्तार से। प्लीज हमको ऐसा ही प्यार देते रहिए, हमें ऐसे ही दुलार करते रहिए। वीडियो को लाइक नहीं किया हो तो लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज इस वीडियो को WhatsApp, फेसबुक, इंस्टाग्राम पर शेयर करिए, दूसरे सोशल मीडिया पर सेंड करिए और नोटिफिकेशन का घंटी वाला बटन जरूर दबा लीजिए दोस्तों, ताकि आने वाले वीडियोस की जानकारी आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से मिलती रहे और आपका और हमारा साथ ऐसे ही बना रहे। दोस्तों नमस्कार।